बाजार में लगातार यहाँ पर तेजी बनी हुई है, बुल्स लगातार यहाँ पर हावी हो रहे हैं और रिटेल्स लगातार यहाँ पर फंस रहे हैं या उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि इस वक्त बाजार में क्या करें। चारों तरफ बाजार यहाँ पर खराब न्यूज़ से भरा हुआ है। एक छोटी सी गलती आपको यहाँ पर बहुत बड़ा नुकसान करा कर सकती है। तो क्या करना है आपको, आखिर क्यों भाग रहा है बाजार, कब तक भागेगा बाजार, क्या करना है हमें इस बाजार में, जानिए मेरे साथ आज के इस वीडियो में। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए। नमस्कार, मैं अंकित, आप है Market Maestroo में। तो इससे पहले मैं अपना वीडियो यहाँ पर शुरू करूँ, आपको एक इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाहता हूँ। जो बाजार का नियम है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। नए इन्वेस्टर, पुराने इन्वेस्टर, एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर, सारे इन्वेस्टर को यहाँ पर एक बाजार का नियम जानना बहुत ज़रूरी है और वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ बाजार का नियम। तो बाजार का नियम ये है कि ऊपर में आपको खरीदना नहीं है और नीचे में आपको बेचना नहीं है। फिर से सुनिए, ऊपर में आपको खरीदना नहीं है, नीचे में आपको यहाँ पर बेचना नहीं है। जो जो बाजार का ये नियम तोड़ता है, जो जो मिस्टर मार्केट का ये नियम तोड़ता है, मिस्टर मार्केट उसको यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर पनिश करते हैं। तो वो काम आपको यहाँ पर नहीं करना है। एक छोटा सा एग्जाम्पल भी मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ कि ऊपर में खरीदना नहीं है और नीचे में बेचना नहीं है। जब बाजार नीचे के तरफ तेजी के साथ गया, मैं आप सबको यहाँ पर बता रहा हूँ, जब बाजार नीचे के साथ तेजी यहाँ पर गया मार्च के महीने में, जब 23-24 मार्च को रोज बाजार यहाँ पर नीचे जा रहा था, कोरोना के केसेस बढ़ रहे थे, तब क्या हुआ कि बहुत सारे 100 में से 75 या 80 प्रतिशत लोगों ने क्या किया कि डर के कि बाजार और गिरेगा और गिरेगा और गिरेगा, 4000 आ जाएगा, 3000 आ जाएगा, 2000 आ जाएगा, डर के अपने पैसे निकाल लिए। क्या गलती की, नीचे में बेच दिया। और आज अगर आप बाजार को देखोगे तो आज यहाँ पर सारा का सारा जो लॉस था वो यहाँ पर Covered हो चुका है। इसीलिए ये नियम को आपको अप्लाई करना है। उन्होंने गलती कहाँ करी, नीचे में बेच दिया। अब बाजार ऊपर हो चुका है तो ऊपर में खरीदने की गलती आपको नहीं करना है। आप अगर देखोगे पिछले 5-6 दिन से लगातार बाजार तेजी के साथ यहाँ पर बढ़ रहा है, 15% का रिटर्न यहाँ पर बना चुका है। वो कंडीशन क्या थी जहाँ से बाजार रिबाउंड हुआ, वो फिर से 8800 था, 8800 से बाजार ने यहाँ पर तेजी पकड़ा। अब बाजार में क्यों तेजी आई और आगे आपको यहाँ पर क्या करना है, तो देखिए तेजी क्यों आई, बेसिक सा यहाँ पर रीजन है, दो रीजन है। सबसे पहला यहाँ पर फंडामेंटल कुछ भी नहीं है और बुल्स का गेम है। बुल्स यहाँ पर बाजार को 8800 से पुश किया है, 9800 तक लेकर आ गए। अब उनका काम यहाँ पर खत्म हुआ है। अब हमें भी यहाँ पर अलर्ट रहना है और देखना है कि वो आगे क्या डिसीजन लेते हैं, क्या वो यहाँ से बेचते हैं या उन्हें लगता है कि बाजार और ऊपर वो पुश कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अलर्ट रहने की जरूरत है, सिर्फ वेट एंड वॉच करना है। दूसरा, ग्लोबल मार्केट अगर आप देखोगे यूएसए का पर्टिकुलरली वहां पर जो लड़ाई चल रही है और काफ़ी जगह पर यहाँ पर कर्फ्यू लगा हुआ है इस लड़ाई के कारण, और यहाँ पर ट्रंप को सामने आके बोलना पड़ा है कि अगर लड़ाई नहीं रुकी तो हमें यहाँ पर आर्मी लगानी पड़ेगी। काफ़ी सीरियस इशू है, उस वजह से बाजार बढ़ रहा है। अब आप बोलोगे कि लड़ाई झगड़ा हो रहा है और बाजार बढ़ क्यों रहा है, तो देखिए लड़ाई झगड़ा हो रहा है और बाजार बढ़ इसीलिए रहा है क्योंकि सबको लग रहा है कि लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो यहाँ पर बाजार शायद नीचे आएगा तो हम यहाँ पर खरीद लेते हैं। तो ये एक अलग ही यहाँ पर सीन चल रहा है और ये हिस्ट्री में ऐसा होता रहा है कि जब भी ऐसा कुछ होता है जहाँ पर लड़ाई झगड़ा वाला सीन बनता है तो वहाँ पर बाजार थोड़ा सा अपसाइड देता है। याद आता है 1968, 1970 यूएसए में जब यहाँ पर ये हुआ था तब भी बाजार कुछ ऐसा ही रिएक्शन दिया था। लेकिन उसके बाद, उसके छः महीने बाद जब अर्निंग्स आई थी, जो लड़ाई झगड़े के कारण जो नुकसान हुआ था और जो अर्निंग्स रिपोर्ट आई थी कंपनी की, उसके बाद बाजार नीचे की तरफ यहाँ पर गया था। तो इसीलिए अलर्ट रहने की ज़रूरत है, तेज़ी सिर्फ होप पे जा रही है। सबसे ज़रूरी सवाल जो सबसे ज़्यादा लोग जानना चाहते हैं कि कितना बढ़ेगा बाजार और क्या वाकई में एक बुल रन यहाँ पर आ चुका है और हम एक नए हाइस की तरफ यहाँ पर जा रहे हैं। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा आपको सोचना भी नहीं है, सब चीज़ यहाँ पर होप पे चल रहा है। सीधा सीधा आपको बता रहा हूँ, ये तेज़ी को अगर आप बुल रन मान लोगे और यहाँ पर जितना भी इन्वेस्टमेंट करोगे आप यहाँ पर फंसोगे, क्योंकि सारी चीज़ यहाँ पर इमोशन पे है, होप पे है, कुछ भी यहाँ पर ग्राउंड लेवल में नहीं है। और जैसे ही रिटेल यहाँ पर, जैसे ही हम परचेस करना चालू कर देंगे वो बेचना चालू कर देंगे, और अगर वो बेचना चालू किए तो वापस बाजार 8800 के आसपास आ जाएगा। तो उनका क्या होगा, उनका 30-40 प्रतिशत का प्रॉफिट यहाँ से बन जाएगा और आपका 30-40 प्रतिशत का नुकसान यहाँ पर हो जाएगा। पूरा बाजार का नियम यही है कि किसी का फायदा तो किसी का नुकसान। अब वो खरीद चुके हैं 8800 में, अब वो ताक में है बेचने के, तो आप अभी खरीद लोगे तो वो यहाँ पर जो भी आपको लॉस होगा वो एब्जॉर्ब करेंगे। तो आप समझिए यहाँ पर पूरा का पूरा ये जो बुल का गेम चल रहा है, इसीलिए जब लेना था, जब सही समय था, तो उनसे हमें एक कदम आगे यहाँ पर लेना था, 8800 पे लेना था। मैंने पब्लिकली आपको बोला था कि 8800 में आप यहाँ पर ले सकते हो, मैं स्लाइटली बुलिश जा रहा हूँ। अब वो समय यहाँ पर नहीं है, आपको सिर्फ अभी यहाँ पर SIP करना है। जितना आप सोचोगे कि आप यहाँ पर बुल आ गया है या तेजी आ गई है, जितना आपके मन में फोमो हो रहा है कि अरे मौका कहीं छूट ना जाए, यहाँ पर बाजार अब एक नया हाई लगा देगा, उतना आप यहाँ पर फंसते जाओगे। तो आपको यहाँ पर वेट एंड वॉच, मैं बार बार बोल रहा हूँ, वो करने की जरूरत है। अपॉर्चुनिटी मिलेगी, अपॉर्चुनिटी बाजार यहाँ पर जरूर देता है। क्या गिर सकता है बाजार और क्या आपको यहाँ पर अगर फोमो हो गया, आप जानना चाहते हो कि क्या आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मौका मिलेगा या फिर आपका मौका नहीं मिलेगा, ये आप जानना चाहते हो तो मैं फंडामेंटली अगर आपको बताऊं तो देखिए बिल्कुल यहाँ पर मौका है, बिल्कुल मौका है। मैं आपको रीज़न बताता हूँ, जो लोग इसे यहाँ पर बुल रन समझ रहे हैं या सोच रहे हैं कि मौका छूट गया या बाजार अब रोज तेजी के साथ ही उन्हें ऊपर दिखाई देगा, तो उनको यहाँ पर आ, पता होना चाहिए कि अभी अगर हमारे देश का सिचुएशन आप देखोगे तो कोरोना, कोरोना में तकरीबन सात आठ, सात से आठ हज़ार केस डेली यहाँ पर आ रहे हैं, हमारे इंडिया में आ रहे हैं। तो कोरोना अभी तक तो कोविड ही सिचुएशन सॉल्व नहीं हुआ है, वर्ल्ड वाइड सॉल्व नहीं हुआ है, यूएस में सॉल्व नहीं हुआ है, यहाँ सॉल्व नहीं हुआ है। तो आप इकोनॉमी पे तो छोड़ दो, इकोनॉमी अगर आप देखोगे क्या रिसेशन यहाँ पर आ चुका है, तो रिसेशन अभी नहीं आया है। जीडीपी क्यू फोर अगर आप देखोगे तो वो तीन दशमलव एक प्रतिशत अभी अभी यहाँ पर डाटा आया था शुक्रवार को। तो आप यहाँ पर देखो कि तीन दशमलव एक प्रतिशत तब जीडीपी था जब यहाँ पर लॉकडाउन जो मार्च तक था, मार्च में 25 तारीख को लॉकडाउन किया गया है, तो इतना सिर्फ छः दिन में इतना जीडीपी नीचे आया है। अभी आप देख सकते हो कि दो क्वार्टर की जीडीपी आनी बाकी है, अगले क्वार्टर में क्या होगा तो आप यहाँ पर समझ सकते हो जब हम एक्चुअल में यहाँ पर रिसेशन में आएंगे। तो अभी तो हम यहाँ पर कुछ देखे ही यहाँ पर नहीं है। तीसरा पॉइंट, अभी आप देखे होंगे कि मूडीज़ की अभी अभी खबर आई है जहां पर उन्होंने इंडिया की रेटिंग को यहाँ पर बी डबल ए टू से बी डबल ए थ्री कर दिया है और बी डबल ए थ्री जो है वो लास्ट इन्वेस्टमेंट ग्रेड है, उसके नीचे यहाँ पर जंक हो जाता है, आप जंक कैटेगरी में आ जाते हो और वहाँ पर आपको निवेश के मौके नहीं मिलते, यानी कि यहाँ पर बाकी देश। अब यहाँ पर जो संकट है वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। इसके साथ अगर आप देखोगे बाकी कंट्री की पोजीशन इस मुकाबले यहाँ पर हमें बेटर दिखाई दे रही है। आखिरी चीज़ मैं आपको यहाँ पर चौथा पॉइंट बताना चाहता हूँ कि रिस्क फैक्टर क्या है। सबको लग रहा है, सबको लग रहा है कि एक वी शेप रिकवरी है। इनफैक्ट यूएस मार्केट में भी ये लग रहा है कि एक वी शेप रिकवरी है, बुल्स को लग रहा है एक वी शेप रिकवरी है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर हमें ऐसा लग रहा है, सारे फंडामेंटल्स ये इंडिकेट कर रहे हैं, सारे रिसर्च ये इंडिकेट कर रहे हैं कि ये वी शेप रिकवरी नहीं होने वाली है, ये ऐसे डब्लू शेप की रिकवरी है। और डब्लू शेप में क्या होता है, पहले नीचे फिर ऊपर फिर नीचे आएगा। तो ये आप समझने की कोशिश करिए। क्यों? क्योंकि एक बहुत ही बड़ा बैटल है। देखिए ये ऐसा नहीं है कि आप एक महीने में कोविड हो गया उसको यहाँ पर डाइजेस्ट कर लिया, अगले महीने इकोनॉमी ख़राब हो गई उसको डाइजेस्ट कर लिया, अब तीसरे महीने से सब बुल हो गया। ये चीज़ यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। ये सारा सारा अभी तो होप चल रहा है, अभी तो हम बस सोच रहे हैं कि हम कोविड से निकल गए, हमें यहाँ पर वैक्सीन मिलने वाली है, हो सकता है लॉकडाउन में ईज किया जाए, इस वजह से यहाँ पर बाज़ार बढ़ रहा है। अभी अर्निंग्स आई नहीं है, अर्निंग्स नहीं आई है, तो जब तक यहाँ पर ये होप की बैटल है, लिक्विडिटी यहाँ पर बूस्ट किया जा रहा है, सारे कंट्रीज यहाँ पर कर रहा है। यहाँ पर इंडिया ने आरबीआई किया, वहाँ पर फेड ने किया, फेड ने यहाँ पर अभी और स्टिमुलस सोच रहा है। तो ये एक लिक्विडिटी से बाजार यहाँ पर चल रहा है। तो बाजार लिक्विडिटी से ज़्यादा दिन यहाँ पर चलेगा नहीं, तीन महीने, छः महीने, नौ महीने, बारह महीने, कब तक लिक्विडिटी बूस्ट करोगे? कभी ना कभी बाजार को अर्निंग्स पे आना पड़ेगा। आम निवेशक अगर बाजार में खरीदारी नहीं करेगा तो बाजार यहाँ पर फंसता चला जाएगा और भले थोड़ा समय लगे लेकिन यहाँ पर बाजार नीचे की तरफ आएगा। इन शॉर्ट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब बियर फेस आता है, जब ऐसे क्राइसिस आते हैं कि ग्लोबल रिसेशन हमें दिखाई देने लगता है, तो उससे निकलने में तकरीबन 12 महीने से 27-28 महीने यानी कि एक साल से दो साल लगता है जी। अभी तो हम यहाँ पर तीसरे महीने में हैं, मार्च के बाद आप अगर जोड़ोगे तो मार्च, अप्रैल, मई, अभी ये चौथा महीना शुरू हुआ है, तो ये बहुत जल्दी है। अगर आप इसे सोच लोगे कि सब चीज़ ठीक हो गया और बुल आ गया है तो आपका कैश धीरे धीरे यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा और जब आपको कैश की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी तब आपका पूरा का पूरा कैश फंसा हुआ होगा। फाइनली मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि आपको क्या करने की ज़रूरत है। देखिए, मैं हमेशा बोलता हूँ कि बाजार में आपको एक ऐसा रास्ता बनाना पड़ता है कि जहाँ पर आप सेफ साइड में चले जाओ।
ऐसा कॉइन यहाँ पर आपको यहाँ पर फेंकना पड़ता है जहाँ पर हेड भी आपका हो और टेल भी आपका हो। ऐसा गेम आपको खेलना पड़ता है कि बाजी मार्केट के पास हो लेकिन बाजीगर आप हो। तो कैसे ये खेल को हम हमेशा जीत सकते हैं, इसका मैं आपको यहाँ पर टेक्निक बताता हूँ। तो देखिए, दो रास्ता है यहाँ पर। सबसे पहला, अगर बाजार यहाँ पर ऊपर जाता है तो आप यहाँ पर अपनी एसआईपी को कंटिन्यू करिए, बिल्कुल उसे रोकने की जरूरत नहीं है। म्यूचुअल फंड में अपनी एसआईपी को कंटिन्यू करिए। अगर यहाँ पर बाजार ऊपर भी जाएगा तो आपकी एसआईपी आपके लिए यहाँ पर पैसा बनाएगी। भूल जाओ मार्केट को यहाँ पर, और इमोशनल नहीं होना है, अपने इमोशंस को यहाँ पर रोक कर रखना है। और दूसरा यहाँ पर है कि अगर बाजार यहाँ पर नीचे जाता है, नीचे की तरफ यहाँ पर जाता है, तो हमने यहाँ पर सत्तर प्रतिशत का कैश होल्ड करके रखा है। वो सत्तर प्रतिशत कैश होल्ड किस लिए किया है हमें, वो यहाँ पर वक्त आने पे हमें यहाँ पर पता चलेगा। तो इन दोनों ही केसेस पे हम यहाँ पर बैटल को, इस बैटल को, इस लड़ाई को यहाँ पर जीतते हुए यहाँ पर दिख रहे हैं। और जब ज़रूरत पड़ेगा तो वो सत्तर प्रतिशत का हम यूज़ करेंगे स्टाइल के साथ। तो देखिए, आप यहाँ पर कुछ भी करें लेकिन सोच समझ के करें और आप यहाँ पर फंसीएगा नहीं। मैंने यहाँ पर बता दिया मैं क्या कर रहा हूँ वो भी आपको बता दे रहा हूँ। मैं तो एसआईपी कर रहा हूँ, LONG TERM के लिए यहाँ पर कर रहा हूँ, कोई चिंता नहीं है। आठ हज़ार आठ सौ में निवेश किया था, करने भी बोल दिया था, उसके बाद नौ हज़ार पाँच सौ, नौ हज़ार सात सौ, नौ हज़ार आठ सौ धीरे धीरे करके यहाँ पर बेच भी दिया, जो भी short term portfolio, short term portfolio है ना। और LONG TERM फिर से मेंशन कर रहा हूँ, LONG TERM में एसआईपी यहाँ पर कंटिन्यू है। अब इतने ज़्यादा ओवर वैल्यूड मार्केट में अगर आप सारे इंडिकेटर्स यहाँ पर देखोगे, इतने ज़्यादा ओवर वैल्यूड मार्केट में मैं एसआईपी छोड़ के बाजार में अपना एक पैसा भी निवेश करने का यहाँ पर फिलहाल नहीं सोच रहा हूँ। बाकी अंकित तो बोलता है, आप यहाँ पर खुद विचार करिए। इसके साथ मुझे अच्छा कमेंट करके बताओ, मुझे कमेंट करके बताओ कि आपका क्या थिंकिंग है, आपका क्या विचार है इस बाजार के बारे में। तो खत्म करते हैं वीडियो को। अगर नए इन्वेस्टर हो आप, अभी तक यहाँ पर डीमेट अकाउंट आपके पास नहीं है, अभी तक आप शेयर यहाँ पर लेना खरीदना नहीं चालू किया हो, तो नीचे आपको डीमेट अकाउंट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से जाकर आप अपना डीमेट अकाउंट खुला सकते हैं ताकि आप यहाँ पर शेयर बाजार में कम से कम एंट्री ले सके। इसके साथ आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो के लिए आपको करना है यहाँ पर लाइक, लाइक करिए, इसके साथ शेयर करिए बाकी लोग के साथ, ताकि बाकी लोग को सही इन्फॉर्मेशन सही तरीके से पता सके और इस वक्त वो बाजार में फंसे नहीं। तो शेयर का काम मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। कमेंट करिए कि आपका क्या थिंकिंग है इस इस बाजार को लेकर, और mutual fund, bank, share market, economy से रिलेटेड चीज़ें सीखना चाहते हैं, कीजिए चैनल को सब्सक्राइब। मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहता हूँ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे जल्दी ही।